तो हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग MS Word में passport size photo बनाना सीखने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, MS Word को ओपन कर लेना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर MS Word open कर लेता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आप क्या करेंगे, पेज की सेटिंग आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आप चले जाइएगा, ऊपर में यहाँ पेज लेआउट का आपको ऑप्शन मिलेगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर साइज का ऑप्शन मिलेगा, इस साइज वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। नीचे में आएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मोर पेपर साइज का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने इस तरह का एक बॉक्स ओपन होगा, यहाँ पर आपको पेज की सेटिंग करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है पेपर साइज का, तो यहाँ पर देखिए विड्थ है और हाइट है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारी विड्थ रहेगी वो यहाँ पर सिक्स इंच रहेगी, ठीक है। तो आपको इसको बैक स्पेस से डिलीट कर देना है और यहाँ पर सिक्स टाइप कर देना है और जो हमारी हाइट रहेगी वो रहेगी फोर इंच की, ठीक है। तो सिक्स इंच और बाई फोर इंच, ठीक है। इनको करके नीचे में दोस्तों आपको एक ओके का ऑप्शन मिलेगा, देखिए यहाँ पर ओके पर प्रेस कर देना है। तो ये आपका सिक्स इंटू फोर साइज में आपका यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। इस साइज को दोस्तों हम लोग पोस्ट कार्ड साइज बोलते हैं, ठीक है। तो पोस्ट कार्ड साइज में हम लोग मान लीजिए यहाँ पर कम से कम चार और चार, मतलब नीचे ऊपर चार और नीचे चार करके हम लोग आठ फोटो निकाल लेंगे, ठीक है। तो इसके बाद आप देखिए दोस्तों आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर फ़ोटो इंसर्ट करेंगे। तो फ़ोटो इंसर्ट करने के लिए आप यहाँ इंसर्ट वाले ऑप्शन पर चले जाइए, यहाँ पर पिक्चर वाले ऑप्शन पर चले जाइए और यहाँ पर दोस्तों देखिए हमने एक यहाँ पर फ़ोटो रखा हुआ है, खींचा हुआ एक फ़ोटो, ठीक है। इसको हम लोग सेलेक्ट करके यहाँ पर इंसर्ट कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर फ़ोटो क्या है, फ़ोटो आपको क्रॉपिंग करना होगा, ठीक है, क्योंकि हम लोग को यहाँ passport size photo बनाना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप माउस से इसको इस तरह सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर चले जाएंगे फॉर्मेट वाले ऑप्शन में। फॉर्मेट वाले ऑप्शन में आपको यहाँ पर क्रॉप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस क्रॉप वाले ऑप्शन पर आपको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको माउस की मदद से कंधे से कंधा देख लीजिए। यहाँ पर देखिए एक यहाँ से कंधा हमने यहाँ पर कर लिया है और यहाँ दूसरा जो कंधा है वो यहाँ पर हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। इस तरह आपको सेट कर लेना है। इसके बाद नीचे से भी आप काट लीजिए, लगभग दोस्तों आपको यहाँ पर यहाँ तक इतना आप काट लीजिए, ठीक है, क्रॉप कर लीजिए और यहाँ से ऊपर से भी थोड़ा सा आप इसको क्रॉप कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये हमारा एक अच्छा सा साइज में आ चुका है, ठीक है। अब हम लोग को फ़ोटो की साइज को भी सेटिंग करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर पहले क्रॉप करने के बाद इंटर प्रेस कर दीजिए ताकि ये लॉक हो जाए, ठीक है। अब फिर से फ़ोटो को आपको सेलेक्ट करना है माउस की मदद से, तो देखिए इस तरह सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद फिर से आप फॉर्मेट वाले ऑप्शन पर आ जाइए और यहाँ पर दोस्तों राइट में आपको हाइट और विड्थ, मतलब फ़ोटो की हाइट और विड्थ को सेटिंग करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम लोग हाइट को कर देंगे, यहाँ पर सेलेक्ट करके पहले बैक स्पेस हटा देते हैं और यहाँ कर देते हैं 1.6 कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग विड्थ कर लेते हैं 1.29, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग बैक स्पेस हटा दिए 1.29, ठीक है। और यहाँ पर फिर से हम लोग इंटर प्रेस कर देते हैं, ठीक है। दोस्तों देखिए ये हमारा फ़ोटो जो है वो पूरी तरीके से सेट हो चुका है, ठीक है। तो यही साइज आप लोग रखिएगा, पा-, जो passport size का फ़ोटो जो साइज होता है वो लगभग यही होता है, ठीक है। तो इस साइज में आप फ़ोटो निकालना है। तो ये देखिए ये हमारा फ़ोटो का साइज हो गया। इसके बाद हम लोग को यहाँ पर इस पर बॉर्डर करना है, ठीक है। तो फ़ोटो पर बॉर्डर लगाने के लिए आप क्या कीजिए, फ़ोटो को सेलेक्ट कर लीजिए, फॉर्मेट में जाइए और यहाँ पर आपको एक पिक्चर बॉर्डर नाम का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। इस पिक्चर बॉर्डर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और नीचे आइएगा तो यहाँ पर देखिए एक वेट नाम का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आना है तो यहाँ पर देखिए बॉर्डर के कई सारे साइज मिल जाएंगे, जो भी आपका पसंद हो उसको आप सेट कर सकते हैं। तो देखिए हम लोग पहले ये वाला भी कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने बॉर्डर का साइज को सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फ़ोटो को एडजस्ट करना है, ठीक है। फ़ोटो एडजस्ट करने के लिए आप क्या कीजिएगा, यहाँ पर देखिए अगर मैं फ़ोटो को इस तरह ड्रैग करने की कोशिश करता हूँ तो ये फ़ोटो देखिए यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो आप क्या कीजिएगा, फ़ोटो को इस तरह सेलेक्ट कर लीजिएगा और सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट वाले ऑप्शन में आइएगा और यहाँ पर टेक्स्ट रैपिंग का नाम का एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है in front to of text, ठीक है, इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, इसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसको जैसे आप सेलेक्ट करेंगे आप देखिए फ़ोटो को आप कहीं भी मूव आसानी से कर पाएंगे जहां आपको फ़ोटो मूव करना हो, ठीक है। तो इसके हिसाब से अब आपको क्या करना है, फ़ोटो को एकदम जस्ट यहाँ से आपको स्टार्टिंग पॉइंट पर लगा देना है, ठीक है। ये देखिए मैंने यहाँ पर माउस की मदद से आप इसको ड्रैग करते हुए फ़ोटो को यहाँ पर ले जाइएगा, ठीक है। अब दोस्तों आपको ध्यान ये रखना है कि ये आपको चारों साइड से इस तरह वाइट आपको छोड़ना है, क्योंकि आप फ़ोटो जब सीजर से या कैंची से जो भी है कटिंग करेंगे तो यहाँ पर आपको काटने में आसानी हो, ठीक है। इसलिए इसको आपको वाइट का जो जगह है वो छोड़ के रखना है। तो थोड़ा सा मैं और यहाँ पर कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर हमारा काफ़ी जगह बच जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए हमने कर लिया है। अब इसी फ़ोटो को दोस्तों हम लोग को यहाँ पर कॉपी बनाते जानी है। तो कॉपी बनाने के लिए आप क्या कीजिएगा, सबसे पहले माउस से फ़ोटो को सेलेक्ट कर लीजिएगा और सेलेक्ट करने के बाद आपको कंट्रोल को प्रेस रखना है, ठीक है। और माउस की मदद से राइट क्लिक करते हुए ड्रैग करते हुए आपको इस तरह फ़ोटो को खींच के लाना है और इसके बाद छोड़ देना है, ठीक है। तो देखिए एक फ़ोटो इसी का डुप्लीकेट आपका बन जाएगा, ठीक है। इसी तरह आपको सारे फ़ोटो को एक एक करके यहाँ पर सेट करते जाना है। फिर से आप माउस से क्लिक कीजिए, कंट्रोल प्रेस कीजिए और फ़ोटो को यहाँ पर लाइए और उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ फ़ोटो सेट होते जा रहा है। फिर से मैं कंट्रोल प्रेस करता हूँ और फ़ोटो यहाँ पर मैंने सेट किया, ठीक है, माउस की मदद से, और यहाँ पर फ़ोटो हमारा सेट हो गया। तो इस तरह दोस्तों आप सेटिंग कर सकते हैं। देखिए थोड़ा थोड़ा आकार इसको आप चाहें तो एडजस्ट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ये इस तरह एडजस्ट हो जाएगा।
ठीक है, इसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, इन सब फोटो को माउस की मदद से और आपको कंट्रोल प्रेस रखना है कीबोर्ड से और माउस की मदद से देखिए एक एक करके इस सबको सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, ये देखिए एक साथ सेलेक्ट हो गया। अब आपको कंट्रोल को छोड़ना नहीं है, कंट्रोल को प्रेस रखना है और माउस से इसको ड्रैग करते हुए देखिए नीचे की तरफ इसको इस तरह पकड़ के लाना है ताकि ये फ़ोटो एक साथ ग्रुप में आ जाए। बार बार आपको आ, प्रेस करके एक एक फ़ोटो सजाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो इस तरह आप खींच के लाइएगा और यहाँ पर देखिए यहाँ पर हम लोग इसको एडजस्ट कर देते हैं। ठीक है, तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा फ़ोटो यहाँ पर एडजस्ट हो गया है। ठीक है, तो देखिए ये कितना आसान है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अब हम लोग को यहाँ पर देखिए दोस्तों चारों तरफ हमने वाइट जगह भी छोड़ दिया है ताकि जब फ़ोटो कटिंग हो तो काटने में इसको आसानी हो। ठीक है, अगर यहाँ पर देखिए और भी काफ़ी दोस्तों जगह बच जा रहा है, अगर आप चाहें तो इसको अपने अनुसार कस्टमाइज कर सकते हैं। ठीक है, ये देखिए हमने यहाँ पर थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर दिया है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो फ़ोटो है, passport size photo है, वो बन के तैयार हो चुका है। ठीक है, अब बस आपको इसको प्रिंट कर लेना है। तो प्रिंट करने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में ऑफिस बटन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा। उससे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रिंट प्रीव्यू का एक ऑप्शन है। ठीक है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपको ये पता लग जाएगा कि आपका जो फ़ोटो है वो प्रिंट होने के बाद कैसा लगेगा। ठीक है, तो आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं प्रिंट करने से पहले कि आपका जो फ़ोटो है वो प्रिंट करने के बाद कैसा लगेगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों इस तरह है। ठीक है, अब यहाँ से इसको क्लोज कर लेते हैं। ठीक है, क्लोज करने के बाद यहाँ पर फिर से हम लोग क्लिक करते हैं और यहाँ प्रिंट पर आ जाते हैं। देखिए ऊपर में प्रिंट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको बस यहाँ से क्या करना है, करेंट पेज भी आप कर सकते हैं या ऑल पर आने दीजिए क्योंकि एक ही प्रिंट निकालना है। नंबर ऑफ कॉपी यहाँ पर वन कर दीजिए और यहाँ पर सिर्फ आपको ओके प्रेस कर देना है और आपका प्रिंट आउट निकल जाएगा। ठीक है, तो अभी दोस्तों हमारे पास प्रिंटर अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप प्रिंट करेंगे। ठीक है, तो देखिए दोस्तों ये बन के तैयार हो गया। आई होप दोस्तों आपको सारा चीज़ अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपको कोई चीज़ समझने में प्रॉब्लम हुई होगी तो आप नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं उसका आपको जवाब जरूर दूंगा। ठीक है, आप क्वेश्चन कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। काफ़ी लोग जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं वो हमारी वीडियो हमेशा रेगुलर देखते हैं, इसके लिए बहुत बहुत थैंक यू. तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.